Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो शिक्षा निदेशालय दिल्ली सरकार द्वारा सात दिसंबर 2021 के लिए कार्यपत्रिका क्रम संख्या संख्या बानवे कक्षा नर्सरी के लिए कार्यपत्रिका। यहाँ विद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने शिक्षक या शिक्षिका का नाम लिखेंगे। नमस्ते प्यारे बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। आइए बच्चों एक कहानी सुनते हैं, घनश्याम और घोड़ा। एक बार घनश्याम अपने घोड़े पर बैठकर घर जा रहा था। रास्ते में घोड़े को भूख लगी। घनश्याम उसे पास के मैदान में ले गया। वहां घोड़े ने पेट भरकर हरी हरी घास खाई। इतने में उसे पास के मंदिर से घंटी की आवाज़ सुनाई दी। वह मंदिर गया। वहां पंडित जी ने प्रसाद में उसे घेवर दिया। उसने घेवर खाया और पास में रखे घड़े से पानी पिया। फिर वह अपने घर की ओर चल दिया। तो देखो, जो जो चीज़ों को यहाँ पर बताया गया है वो क्या क्या है। ये है घर, ये है घोड़ा, ये है घास, ये है घंटी, ये है घड़ा और ये है घेवर। आशा करते हैं कि आपको यह कहानी पसंद आई होगी। आइए अब इसके बारे में चर्चा करें। तो पहला है, आदमी का नाम क्या था? घनश्याम। वह किस पर सवार था? घोड़े पर। घनश्याम को किस चीज़ की आवाज़ सुनाई दी? घंटी की। उसने कहाँ से पानी पिया? घड़े से। पंडित जी ने प्रसाद में घनश्याम को क्या दिया? घेवर। ठीक है। अब नीचे दिए गए चित्रों में से घ अक्षर से शुरू होने वाले चित्रों पर गोला लगाएं। तो कौन कौन से हैं जो घ से शुरू होते हैं? ये है घुंघरू, ये है घर, ये है घिया, ये है घड़ी और ये है घोंसला। ठीक है। आइए अब माचिस की तिल्लियों को जोड़कर एक घर बनाएं। देखिए मैंने ऐसे बनाया, तो आपको क्या करना है, इस तरीके से ये घर बनाकर दिखाया गया माचिस की तिल्लियों को तो जोड़कर। तो आप भी इसी तरीके से एक घर बनाएंगे माचिस की तिल्लियों को जोड़ जोड़कर। ठीक है। अब अभिभावकों के लिए सुझाव है कि बच्चे को घ अक्षर से शुरू होने वाली वस्तुओं के नामों व उनकी पहली आवाज़ की पहचान का अभ्यास करवाया जा सकता है, जैसे कि घर, घिया, घड़ी आदि। और to stay safe in the fight against COVID nineteen wear a mask. तो कोविड कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध लड़ाई में सुरक्षित रहने के लिए मास्क पहनना ज़रूरी है। तो आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।